हेलो फ्रेंड्स टू एस्जे मोटर्स पैसे आपके सामने न्यू सुपर स्प्लेंडर एक्स्टेक यह अभी लास्ट वीक ही लॉंच हुई है यह नहीं बाइक आई है वैसे है तो पुरा नहीं मगर उसमें फोड़े फीचर्स एडवांस कर दिये ज्यादा डाल दिये और आप आपको काफी पसंद आने वाली है यह अंडर वंज लेक रुपीज में काफी गाडियों को कम्पिटिशन दे रही है आपको माइलेज भी 65 प्लस का ही मिल जाएगा अगर आप आराम से चलाते हो और इसमें क्या-क्या फीचर्स नहीं मिले चलिए वीडियो में आगे देखते आपको पूरा LED हैड लेंफ देखने को मिलेगा इसमें आपको डे टाइम टरनिंग हाई इंटेंसिटी LED लेंफ भी देखने को मिलेगा फुली डिजिटल ओडो मिटर आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर आपको रियल टाइम माइलेज इंडिकेटर भी देखने को ब्लूटुट कनेक्टिविटी आपको मिल जाएगी जिससे आप कोल्स और समस एलर्ट सीधा आपको डिस्प्ले पर देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको लोंग राइट विट सुपर माइलेज यह प्रोमिस दे रही है नई सुपर स्प्लेंडर और यह अपनी बात पर खड़ी भी उतर दिया है कि हीरो की गाड़ी की बिल्ट क्वालिटी काफी बढ़िया रहती है दूसरी बात स्प्लेंडर बिलक्स यह सारी गाड़ियों में पेशन में पुराना मुटल 100cc में आपको क्या रहता था अगर आप सीटे में चलाते हैं तो कोई प्रोब्लम नहीं मगर आपको थोड़ा बग सीटी फड़ा बग हाईवे यह आपको मिक्स राइट कंडिशन रहती है तो हम सीटी की बात कर रहे हैं तो आपको ट्राफिक सिखनल में अगर रुकते हो तो आई त्री इस टेक्नोलोजी की वज़े से आपको मैक्सिमम फ्यूल स्विट भी देखने को मिलेगी लॉंग राइट में आपकी जर्णी कमफटबल रहेगी साइट स्टेंड इंगिन कट अफ फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाएगा जिससे आपका साइट स्टेंड अगर लगा हुआ है और गाड़ी चालो कुरती और अगर जैसे ही गेर में डालते हो तो गाड़ी कट हो जाएगी यह एक बहुत भी बढ़िया फीचर से ओटो से जिसमें क्या होता है अगर आपका पॉंपर टुमपर ट्राफिक है और दीरे दीरे आगे बढ़ रहा है तो आपको कुछ भी नहीं करना एक्सलेटर देने की ज़रूरत नहीं आपकी गाड़ी सिर्फ क्लच से ही आगे बढ़ती रहेगी आपको इसमें 125 सीसी का पारफुल इंजिन देखना को मिलेगा उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है आगे देखते हैं इंजिन आपका रहेगा एड़ फूर स्ट्रोक 125 सीसी का सिंगल सिलेंडर और एच सी इंजिन मिलेगा जो 10.7 होस्पार का रहेगा और 7500 आर्पेम पर आपका 10.7 होस्पार निकाल के देगा और 6000 आर्पेम पर आपका 10.6 मुटन अनेम का टॉक निकाल के देगा प्रोग्राम एकल फ्यूल इंजिक्शन टेक्नोलोजी का इस्तिमाल किया गया है जो E20 कंपाइल भी है अपके टायर साइज रहेगी 80 बाइ 100 18 इंच का टूबलेश फ्रेंट में 90 बाइ 90 का 18 इंच का टूबलेश टायर रियर सेस्पेंशन आपके फ्रेंट में हाइड्रलिक्स आप अब्जोड रहेगा टेलिस्कॉपी करेगा और रियर में आपका 5-step एग्जेस्टेबल टेलिस्कॉपी सेस्पेंशन रहेगा ट्रांस्मिशन आपका रहेगा 5-speed का वेट मुल्टि प्लेट का टाइप का क्लच रहेगा ठीपलर टाइमंड टाइप का आपका विचेस्ट रहेगा रेक में आपको दो ओप्शन मिलेंगे डिस्क को ट्रम वाला वेरियंट लेतो 130 mm का फ्रेंट और रियर में और डिस्क वा रहेगा और सेल्फट विच आइट्रीएस एंड कीक आइट्रीएस मेरे खाल से वाइटिफोल सब में मिलेगा एक्स टेक के अंगा इसके टाइमेंशन की बात किजिए तो 2042 mm की ओवरोल लेंट रहेगी विच रहेगी आपकी 702 mm की अगर डिस्ट वेरियंट लेतो 739 mm की सीटाइट रहेगी आपकी 703 mm की और विल बेज रहेगा आपका 1267 mm का अब इसका क्लर स्पून सा आता है और कैसी लग रहे है तो वो 360 में हम देखें तो पहले कलर है ये मैट ग्रेंट काफी लंबी स्ट है इसकी दूसरा कलर रहेगा रेड तीसरा कलर रहेगा आपका प्लेक ये ग्लोसी प्लेक रहेगा आपको यह जो पीछे ओल का कंटेनर दिख रहा है वो पीछे डिस ब्रेक नहीं है मगर अमभी ब्रेकिंग सिस्टम की वज़े से आपको पीछे भी एक इसका कनेक्शन देखने को मिलेगा जिससे आप पीछे की ब्रेक दबाओगे तक पल की आगे की ब्रेक लगेगी ये पी होंगा नहीं मगर आप समझ जाना है आप प्राइस की बात कर लेते हैं मुंबे महाराष्ट में एक सो रूम प्राइस रहेगा 85,028 रुपीज ड्रम पेरियंगा और अगर आप डिस्क वेरियंट लेते हो 88,878 रुपीज आज के दिन की डेट का प्राइस बता रहा हो सकता है प्राइस कम ज्यादा हो सकते हैं तो वो डिपेंड करता है आपके स्टेट के उपर तो कैसी लगी मेरे रिव्यों अगर पसंदाते हैं तो लाइक बटन दबाए और अगर आप मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब बटन दबाना मत बुलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो मे मेरे बुलिए भीव प्राइस क्राइस